प्रसित पगवाल मेले की तैयारियों प्रसित पगवाल मेले जिसे पत्थर माल मेला भी कहा चाता है इसके तैयारियों को लेकर डेम नरेंद्र सिंग मंडारी ने लोहा घाट में मा बाराही मंदिर कैमेची के पदा अधिकारियों के साथ एक बैटक करी बैटक में लोहा घाट के विधायक खुशाल सिंग अधिकारी मौजूद रहे मा बाराही मंदिर कैमेची के अधिक्ष खीम सिंग लमगडिया के नेत्रत में एक सिस्ट मंडल दियम भंदारी से मिला और बगवाल मेले में सुरक्षा, पेजल, सड़क, पार्किंग, शोचाले, खुडा, निस्तार, सांस्कृतिक दलों के रहने खाने के वश्था करने के बारे में देम भंदारी से चर्चा कर उन्हें ग्यापन सौपा इस बार जो है हमारे हां मेला शाड़ी कौतिक जो है फिछले दो साल से कोबीट के वज़े से थोड़ा सांकेतिक रहा था इस बार हम लोग हमारी जो बारहाई मंदिर कमेटी से कीम आई है और उनका आश्वासन भी हमें मिला है कि आपका जो मिला होगा भवी होगा बहुत सुन्दर होगा और इसमें जो हमारी मांगे हैं हमारी जो मांगे हैं वो उसमें जो है सारे मांगे हमारे डियम साब ने मान ली हैं और उनके निदुत में भवी मिला हमारा इसका होगा तहने आटन्योंस सबी जो हमारे जिन प्रतिने इसे और मंदर समिती और जो देवी दुरा के जो मंदर गौं के लोग हैं उनके जिन्दिनिंसे मुलाकात की गई और उसमें जो मेले को इभागी मीला घोषित किया गयate तो उसके संबत्स बतादे अध्यक्षिक खीम सिंग लंगडिया ने बताया कि रख्षा बंदल पर्वे की अफसर में वाले देश का प्रसीद बगवाल मेला आत अगस्ते शिरुग होगा बारा अगस्त को प्रशीद बगवाल खेनी चाहिए तथा उनिस अगस्त को जन्मास्टमी पर्वपर मेल मेले की सबी विलस्थाओं को अच्छी तरह से करने का आश्वासन भी मेला कैमेटिक होगा कर दो कर दो कर दो Bye मेला कमेटी के अध्यक्षि लमगडिया ने बताया कि 8 अगस्त को मेले का शुबारम सीयमधामी से करवाया जाएगा जल्दी ही सीयमधामी को आमंद्र देने के लिए एक्सिस्ट मंडल देरादून को रवाना होगा मालूम हो कोरोना के चलते पिछले दो वर्षों से बगवाल मेले को संकेतिक रूप से मनाया जा रहा था लेकिन इस बार देश्विदेश से लाखों लोगों के आने की संभावना है बगवाल मेले में देवी धूरा छेत्र के चार खामों के द्वारा एक दूसरे पर पत्थर बर्सा कर बगवाल खेली जाती थी लेकिन अब पत्थरों से बगवाल खेलने पर प्रशासन ने रोक लगाती है अब लोग एक दुसरे पर फल बर्सा कर बगवाल खेलते हैं बगवाल को देखने के लिए देश ही नहीं विदेशों से भी हजारों लोग देवी धुरा पहुंचते हैं चमपावत्से प्यूर रिपोट